दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं उर्मिलेश। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा का 30 जनवरी को यानी शहादत दिवस, उस दिन श्रीनगर में समापन हुआ। बर्फीले मौसम के बाद भी उनकी जो रैली थी, जो कार्यक्रम था समापन का, वो बहुत जोशीला और बहुत ही अर्थपूर्ण था। मैं अर्थपूर्ण इसलिए कह रहा हूं कि उन्होंने जिस तरह से मोहब्बत की बात की, जिस तरह से प्रेम की बात की, जिस तरह से दर्द के रिश्ते को उन्होंने तलाशा, खासकर हिंसा से प्रभावित लोगों के दर्द को, वो मैं समझता हूं कि आज के दौर में किसी राजनीतिक व्यक्ति द्वारा इस तरह की बातचीत नहीं की जाती है, इस तरह का डायलॉग, इस तरह का संवाद लोगों से नहीं किया जाता है। वो बहुत बड़ी बात है। लेकिन दोस्तों, हमें नहीं भूलना चाहिए कि राहुल गांधी भी एक सियासतदान हैं, एक राजनीतिक व्यक्ति हैं और एक राजनीतिक दल के बड़े नेता हैं। और आज की तारीख में पूरे भारत की सियासत में एक बड़े सितारे के तौर पे वो उभरते नजर आ रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन सवाल आज का यह है मेरा आज की बात में कि क्या 2024 की जो चुनावी जंग है, जो भारत के लोकतंत्र को ही नहीं भारत के भविष्य को तय करेगी, सिर्फ यही नहीं कि हमारे संवैधानिक लोकतंत्र की क्या स्थिति होगी 2024 के बाद, बल्कि भारत का क्या होगा, भारत की आवाम का क्या होगा, यह भी 2024 की चुनावी जंग तय करने जा रही है। तो उसमें क्या कांग्रेस पार्टी, जो राहुल गांधी की अगुवाई में भारत जोड़ो यात्रा के बाद एक नए ढंग से उभरने की कोशिश कर रही है, क्या वो वाकई अपने स्तर पर, अपने बल पर इस गंभीर चुनौती का सामना कर सकेगी? एक बड़ा सवाल इसलिए आज खड़ा हो गया है यह कि राहुल गांधी की समापन रैली में 21 राजनीतिक दलों को बुलाया गया, लेकिन बहुत कम दल पहुंचे। हिंदी हार्टलैंड जिसे कहा जाता है, खासकर जो यूपी, बिहार, झारखंड जैसे प्रदेश हैं, यहां से बहुत कम शिरकत हुई। झारखंड के नेता गए, लेकिन बिहार में दोनों जो बड़े घटक दल हैं महागठबंधन के, जिसमें कांग्रेस एक तीसरा दल है शक्ति के हिसाब से, दोनों दल गए, यानी आरजेडी भी नहीं गया और जेडीयू भी नहीं गया। उत्तर प्रदेश से भी कोई नहीं गया। उत्तर प्रदेश देश का सबसे बड़ा सूबा है। तो आखिर ये क्या मर्म है, कहां पेच फंसा हुआ है? ऐसा तो नहीं है कि ये सारे दल जो हैं महागठबंधन या गठबंधन की राजनीति के खिलाफ हैं। बिहार के मुख्यमंत्री और महागठबंधन के मौजूदा नेता जो हैं Nitish Kumar, वो पहले कह चुके हैं कि हम इस चुनाव में 2024 के चुनाव में हम मेन फ्रंट चाहेंगे, हम कोई तीसरा फ्रंट चौथा फ्रंट नहीं, मेन फ्रंट चाहेंगे। तो इसका मतलब कि शिद्दत से वह भी भारतीय जनता पार्टी को हराने की इच्छा रखते हैं और इसके लिए वो बार-बार लोगों का आह्वान भी कर रहे हैं। अब यह भी संयोग नहीं कि 30 जनवरी को राहुल गांधी श्रीनगर में बर्फीले मौसम के बीच भी अपनी बात कह रहे थे, लोगों का आह्वान कर रहे थे। भले ही वो प्रेम, सद्भाव, मोहब्बत की बात कर रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं राजनीति और राजनीतिक जो जंग भविष्य की है उस पर भी उनकी निगाह थी। इसलिए वो कश्मीरियों के हक की बात कर रहे थे, वो देश की जनता के लोकतांत्रिक आकांक्षाओं को पूरा करने की बात कर रहे थे। ठीक उसी दिन Nitish Kumar ने भी पटना में गांधी घाट पहुंचकर महात्मा गांधी के शहादत दिवस पर श्रद्धांजलि अर्पित की और साथ में नाम लिए बगैर उन्होंने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की राजनीति को सिरे से खारिज किया। उन्होंने यह तक सवाल किया कि नई पीढ़ी को बताए जाने की जरूरत है, समझाए जाने की जरूरत है कि महात्मा गांधी की नृशंस हत्या के पीछे कौन लोग थे। उन्होंने यह भी कहा कि जो माने उनका यह कहना था कि अतीत में जो कुछ हुआ अब वो फिर कभी पुनरावृत्ति उसकी नहीं होने जा रही है, वो मर जाएंगे, मरना पसंद करेंगे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के साथ हाथ मिलाने नहीं जा रहे हैं किसी कीमत पर। यह भी बात कही। बहुत सारे लोग कहते हैं कि Nitish Kumar ऐसी बात तो पहले भी कह चुके थे, लेकिन दो, दोस्तों पहले और आज में एक फर्क है और इसका उल्लेख Nitish Kumar ने भी किया और उन्होंने अपने शब्दों में कहा, मैं उनके शब्दों को दोहरा नहीं रहा हूं, उनके कहने का मतलब यह था कि जो कुछ अतीत में हुआ, वो 2017 की बात कर रहे थे, जब आरजेडी और जेडीयू का अलायंस चुनाव जीता था, सरकार बनी थी, लेकिन Nitish Kumar दो ही साल के अंदर चले गए, BJP के साथ गठबंधन में चले गए। उसका उल्लेख करते हुए उन्होंने कहा कि वो लोग हमें लेकर चले गए, कुछ इस तरह की बात उन्होंने कही। एक तरह से कहीं ना कहीं उसमें आत्मालोचना का स्वर भी है और बताया जाता है कि जो अंदरूनी बैठकें होती हैं उसमें भी उन्होंने आत्मालोचना का वो स्वर जाहिर भी किया है। तो माना यह जा रहा है कि Nitish Kumar इस बार पूरी दृढ़ता के साथ भारतीय जनता का पार्टी का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं और ऐसी स्थिति में जो स्थितियां बनती नजर आ रही हैं, ऐसा लग रहा है कि उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड में, ये तीनों प्रदेशों में चूंकि महागठबंधन या अन्य जो पार्टियां इस तरह की हैं जिनके काफी विचार मिलते जुलते हैं, जो एक दौर में एक ही तरह की पार्टियां थीं, एक ही तरह के खेमे की पार्टियां थीं। अगर झारखंड मुक्ति मोर्चा को केवल छोड़ दिया जाए जिसकी सियासत बिल्कुल अलग रही है, लेकिन Samajwadi Party उत्तर प्रदेश की हो या बिहार की राष्ट्रीय जनता दल या जेडीयू जैसी पार्टी हो, ये सभी मंडलवादी राजनीति से जुड़ी रही हैं और उसके पहले इनका अतीत जो है वो सोशलिस्ट मूवमेंट के साथ कनेक्ट रहा है। कभी ये लोक दल के साथ, कभी जनता पार्टी के साथ, कभी जनता दल के साथ, कभी राष्ट्रीय जनता दल के साथ ये राजनीतिक दल रहे हैं। Nitish Kumar ने समता पार्टी बनाई थी, उसका नाम समता पार्टी था। तो एक ही तरह के मिजाज की पार्टियां अलग-अलग धारा इनकी फूटी और अलग-अलग चली गई, लेकिन आज फिर से इनके बीच में एकजुटता नजर आ रही है। उदाहरण के तौर पे बिहार में जातिवार जनगणना का कार्यक्रम शुरू हो रहा है, शुरू हो चुका है, शुरू हो चुका है, दूसरा फेज अब शुरू होने वाला है। ठीक उसी तरह की आवाज में बोल रहे हैं इस वक्त अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश में, जिनके बारे में आमतौर पे कहा जाता था कि उस तरह से मुखर होकर वो मंडल की राजनीति की बात नहीं करते या मंडलवादी अपना रुझान नहीं दर्शाते हैं, सामाजिक न्याय के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को उतना खुलकर नहीं जाहिर करते हैं, लेकिन वह खुलकर जाहिर करने लगे हैं। अब वो धार्मिक ग्रंथों की बात नहीं कर रहे हैं, अब वो मिथकों की बात नहीं कर रहे हैं, अब वो फुले और अंबेडकर की बात करने लगे हैं, अब वो संविधान की बात करने लगे हैं। किसी धार्मिक किताब या किसी साहित्यिक कृति के बदले वो कहते हैं कि वो उनके लिए सब कुछ संविधान है। तो दोस्तों, आपको मैं एक अर्थमेटिक आपके सामने, एक अंक गणित आपके सामने रखना चाहता हूं और आप देखिए कि आखिर क्या वजह है कि राहुल गांधी की समापन रैली में भारत जोड़ो यात्रा की ये नेता नहीं पहुंच पाए।
और क्या भविष्य है? 2024 की चुनावी जंग में ये कहां खड़े रहेंगे महारथी? क्या इनके बीच में एकजुटता होगी या खंड खंड होंगे? क्या सूरत हाल होगा? दोस्तों, सच पूछिए तो दक्षिण भारत में भारतीय जनता पार्टी कर्नाटक के अलावा अगर देखा जाए तो कहीं उसकी कोई बड़ी हैसियत नहीं है। और इस बार कर्नाटक में भी उसकी हालत बहुत अच्छी नजर नहीं आ रही है। अब असेंबली इलेक्शन में यह सब कुछ साफ हो जाएगा और असेंबली इलेक्शन का प्रभाव Loksabha पर पड़ना लाजमी है। मध्य भारत में आइए, मध्य भारत में मुकाबला ज्यादा जगहों पर कांग्रेस, कांग्रेस सरीखी पार्टियां या उसकी एलाई, उसके जो एलाइज हैं एनसीपी जैसे, उनके बीच और भारतीय जनता पार्टी के बीच होगा। शिवसेना उद्धव ठाकरे महाराष्ट्र में उसके साथ जुड़ी है, ये उसका प्लस है। छत्तीसगढ़ में पहले की तरह भारतीय जनता पार्टी को Loksabha में सीटें नहीं मिल सक-, मिल पाएंगी, ऐसा प्रो BJP जो सर्वे इलेक्शन के आ रहे हैं उसमें भी ये बात जाहिर की जा रही है। यहां तक कि मध्य प्रदेश की वही स्थिति है। तो मध्य भारत में निश्चित रूप से कांग्रेस प्लस करेगी, आगे बढ़ेगी पहले के मुकाबले। मध्य प्रदेश में बहुत बुरी परफॉर्मेंस कांग्रेस की थी और छत्तीसगढ़ में भी असेंबली इलेक्शन जीतने के बावजूद 2019 के इलेक्शन में उसको, उसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी नहीं थी, बहुत खराब थी, लेकिन मध्य प्रदेश से चलो थोड़ी सी अच्छी थी। ऐसी स्थिति में अगर उत्तर की तरफ आप, आप, आप बढ़ते हैं, खासकर हिंदी हार्टलैंड जिसे कहा जाता है, उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड, तो यहां कुल 134 सीटें हैं, 134 Loksabha की, और इन 134 सीटों में NDA headed by BJP, led by BJP, इसको 113 सीटें मिली, 113। इन 134 सीटों में 113 सीटें जो एनडीए को मिली थी दोस्तों, उसमें उत्तर प्रदेश जहां 80 सीटें हैं वहां पर 63 सीटें, बिहार में जहां 40 सीटें हैं वहां 39 सीटें, और झारखंड जहां 14 सीटें हैं वहां 11 सीटें। तो यह स्थिति रही। यही, यही 134 सीटों वाला जो इलाका है, अगले Loksabha चुनाव में सबसे महत्वपूर्ण, यूं कहा जाए कि Loksabha इलेक्शन में क्या होगा, नतीजे क्या होंगे, एक तरह से उसको, उसको खोलने का, उसके नतीजों के का जो संदूक है, उसका जो बॉक्स है, उसको खोलने की चाबी इन्हीं तीन राज्यों के पास है। अगर उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी का जो बना बनाया इंपायर है, इंपायर ही कह सकते हैं, वो लगातार जीते जा रही है। 2014 में भी, 2017 के विधानसभा चुनाव में भी, 2019 के चुनाव में भी ये केवल जीत ही नहीं रही है, वो अन्य विपक्षी दलों को बिल्कुल एक तरह से ध्वस्त करते हुए जीत रही है। तो अगर सारी जो इस तरह की पार्टियाँ हैं, सामाजिक न्याय की पक्षधर जो अपने को मानती रही हैं, अगर वो एकजुट होकर के और लड़ाई उत्तर प्रदेश में लड़ती हैं, तो हो सकता है कि बिहार की एकजुटता से इंस्पायर होकर उत्तर प्रदेश में भी भारतीय जनता पार्टी को गंभीर चुनौती मिले और अर्थमेटिक बदल जाए। शायद यही वो कारण है कि इस समय Nitish Kumar, अखिलेश यादव, Tejasvi यादव, ये जितने नेता इस धारा के हैं, वो कांग्रेस के इस आह्वान से कहीं ना कहीं क्षुब्ध और दुखी हैं कि इस देश में भारतीय जनता पार्टी को लड़ने की क्षमता सिर्फ कांग्रेस की है, सिर्फ विचारधारा उसी के पास है, विजन सिर्फ उसी के पास है, कोई भी क्षेत्रीय दल के पास कोई विजन नहीं है। इस तरह की बात जो भारत जोड़ो यात्रा के दौरान बार-बार कांग्रेस के प्रवक्ताओं ने कही है, कहीं ना कहीं उसका एक मलाल है, उसका एक क्षोभ है इन इन क्षेत्रीय दलों में। लेकिन दोस्तों, एक बात जरूर मैं कहूंगा कि अगर Nitish Kumar की स्ट्रेटजी, जिसमें कि Tejasvi यादव और कहीं ना कहीं अखिलेश यादव और हेमंत सोरेन, ये सबकी सहभागिता नजर आ रही है, अगर ये स्ट्रेटजी सफल हो गई कि उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड में भारतीय जनता पार्टी को शिकस्त देने की, जबरदस्त धक्का देने की, तो यकीन मानिए कि सेंटर की राजनीति में फिर से पुनर्स्थापित होने का BJP का जो एक, एक, एक जो, बिल्कुल जो साफ-साफ जो उनका इरादा है और जिसके लिए वो आत्मविश्वास से भरे हुए हैं, वो वाकई, वाकई उसको गहरा धक्का लग सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। वो गोल हो सकती है। देखना इस बात का है कि क्या ऐसी स्ट्रेटजी बन पाती है, क्या BJP जिसके पास सरकार है केंद्र की, जिसके पास इतनी सारी एजेंसियां हैं जिनके बल पर वो यूनिटी को क्षत विक्षत कर सकती है या करना चाहेगी, क्या वो होने देगी ऐसी एकजुटता? बड़ा सवाल यह है। Nitish Kumar और Tejasvi यादव दोनों की पार्टियां श्रीनगर में तो नहीं गईं 30 तारीख को, लेकिन 17 फरवरी को वो टीआरएस, तेलंगाना राष्ट्र समिति जो अपना नाम बदल चुकी है, अब भारत राष्ट्र समिति हो गई है, उसके निमंत्रण पर 17 फरवरी को ये दोनों दलों के प्रतिनिधि हैदराबाद जा रहे हैं। मौका है हैदराबाद में नए सेक्रेटेरिएट की बिल्डिंग के उद्घाटन का। तो शायद ये क्षेत्रीय दलों का एक पूरा का पूरा जो एक ध्रुवीकरण या गठबंधन है, वो इस कोशिश में है कि बढ़ती हुई कांग्रेस कम से कम उस बढ़े, अभी अर्थमेटिक के स्तर पर भले न बढ़े, लेकिन उत्साह उसमें है, एक राजनीतिक ऊर्जा पैदा हुई है कांग्रेस में। तो उस राजनीतिक रूप से ऊर्जस्वित जो कांग्रेस पार्टी है राहुल गांधी की अगुवाई में, उसके साथ एक बराबरी का रिश्ता क्षेत्रीय दलों का, यह जो एक इनफॉर्मल कह सकते हैं, जो एक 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 गठबंधन कह सकते हैं या एक अलायंस कह सकते हैं या एक एक समझदारी पर के आधार पर बनी हुई एक, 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 एक बना हुआ एक प्लेटफॉर्म कह सकते हैं। तो इस प्लेटफॉर्म और कांग्रेस के प्लेटफॉर्म के बीच बराबरी के रिश्ते से बात हो, संवाद हो और चीजों को तय किया जाए, लेकिन उसमें एक एक शर्त बिल्कुल क्लियर रहेगी कि उत्तर प्रदेश और बिहार और झारखंड तीनों प्रदेशों में वहां की जो प्रमुख विपक्षी पार्टियां हैं, जैसे उत्तर प्रदेश में Samajwadi Party, बिहार में राष्ट्रीय जनता दल और जेडीयू और झारखंड में झारखंड मुक्ति मोर्चा, इन तीनों की अगुवाई में ही इन तीनों राज्यों में कांग्रेस को आना पड़ेगा या कोई ना कोई एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। ये एक अंडरस्टैंडिंग मैं समझता हूं कि इन विपक्षी दलों के दिमाग में है और इसको कांग्रेस को समझना होगा। तो दोस्तों, आज की बात में आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।